हे दोस्तों हम लोग में से बहुत सारी लोगों ने यह सोचा होगा कि एरिया 51 का नाम एरिया 51 ही क्यों है मतलब एरिया में सोता है जगह पर 51 51 क्यों 52 53 54 क्यों नहीं और क्या किसी एर फोर्स मिलिटरी बेस में इतनी हाई सिक्यूर्टी होती है और एक आम इनसान तो छोड़ दो किसी नियूज रिपोर्टर को भी जाने की जाज़त नहीं इस जगह पर नहीं आप इस जगह की फोटो ले सकते हो इतनी हाई सिक्यूर्टी क्यों यहाँ पर आखिर क्या है ऐसा एरिया 51 में जानेंगे आज की इसी वीडियो में दोस्तो आज का यह वीडियो एरिया 51 के उपर होने वाला है आप में से बहुत सारे लोग एरिया 51 के बारे में जानते और सुने होंगे पर आज मैं आपको एरिया 51 की कुछ ऐसे फैक्ट्स और स्टोरी बताऊंगा जिसे आज से पहले आप नहीं जानते होंगे तो चली दोस दोस्तो एरिया 51 का नाम सुनते हैं तो हमारे माइन में सबसे पहले यूएफो और एलियन का ख्याल आता है एरिया 51 इतना फेमस बस अपनी कंस्पिरसी थियोरी के वज़े से और इस अलाके में किसी को भी आने की इजाज़त नहीं होती है कुछ लोगों का ये भी कहना है कि उस यूफो क्रैश में कुछ एलियन जिन्दा बज़े थे जिसे एलिया 51 में भेज दिया गया और इसकी बात से ही बहुत सारी लोग सामने आये जिन्होंने ये दावा किया कि व वो एलिया 51 ने बहुत सारे सांटिस्ट और एलियन की साथ मिलकर काम किये हैं उन्होंने ये भी बताया कि ये सब एलियन प्लोटोनियम नामी प्लैनेट से यह चो हमारी इस जमीन से 39 लाइट एयर्स दूर है इन लोगों को प्लोटोनियम प्लैनेट से अर्थ पर आने में सि करते थे जहां यह योफो के पार्ट और इस पर स्टडी करते थे इनके मताबिक जब यह लोग एरिया 51 में इंटर करते थे तो इन लोग को एक बस के जरीया अंदर लेके जाया जाता था जहां उस बस के सारे विंडो ब्लैक कलर के होते थे जिसकी वज़े से वह बाहर का कुछ से निकाल दिया गया यह सब चली रहा था कि बहुत सारे लोग यह क्लेम कर रहे थे कि वह एरिया 51 में काम करते हैं पर कुछ ऐसा हुआ जिसकी वज़े से पुरिद्ध दुनिया की निगा एरिया 51 पर जाके टिक गई वह इस वज़े से 1990 को बहुत सारे कंट्री के किया जाता है दोस्तों अब तक मैंने आपको जो कुछ भी बताया अब आपको भी ऐसा लगने लगा होगा कि यूज गर्वंट नहीं चाहती है कि वह एलियन और इससे जुड़े को भी चीज़ को पब्लिक ली रिविल्ड करें लेकिन अब जो मैं आपको बात बताने वाला उसमें लिखी हुई है और 1960 में भी नासा के बहुत सारे सैंटिस ने भी यह कहा कि यह हमारे लिए इंपॉसिबल है कि किसी भी एस्ट्रोनौट को मून पर बेजा जाए वो इस वज़ए से क्योंकि रडियेशन की वज़ए से एस्ट्रोनौट स्पेस में ही मर जाएंगे ले यह सब कैमरे के सामने एक फिक लैंडिंग करवाया जहां पर दिखाया गया कि निल आर्मिस्ट्रोंग चांद पर पहला कदम रखते हैं और यह बहुत सारे लोग का यह भी कहना है कि यह फिक लैंडिंग की तैयारी एरिया 51 में की गई थी और यहीं पर यहीं पर यहीं पर क्या था दोस्तों एडिया 51 हमेशा से ही लोगों के बीच बहुत होट टॉपिक रहा है और यह वर्ल्ड का मोस्ट मिस्टीरियस रिसर्च सेंटर भी है पर हम लोग इसे एडिया 51 ही क्यों बोलते हैं वह इस वज़े से कहते हैं क्योंकि एए सी एन पीजी के मैप के मताबिक अगर आम लबजों में बोला जाए तो वह यह है कि अमरीका में बहुत सारे निकुलियर टेस्टिंग साइड है जिसमें से एडिया 51 भी है इस नाम से पहले यहां पर काम करने वाली लोग इस जिवहां को ड्रीम लैंड भी बोलते थे और एडिया 51 NTTR का एक छोटा सा पार् है तो हमारे सुटियो को लाइक करें और डिसलाइक करें और कमेंड में एक रिजन बताएं कि आपने यह डिसलाइक क्यों क्या तो उम्हीद करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी